Hello doston, Aaj mere kitchen में बनने वाली है dhaba mutton, जो एक बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी होती है, जिसे मैं घर पे मसाले तैयार करके दिखाऊंगी आपको और उसी मसालों से मैं इस रेसिपी को पूरा करूंगी। उससे पहले मैं चाहूँगी और आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। चलिए आगे देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने Mutton ले लिया है। Mutton आधा केजी है, Mutton विथ बोन है ये, और बड़े बड़े पीसों में मैंने इसे कट करवाया है। इससे पहले हम क्या करेंगे कि हम दो तरह के मसाले बनाएंगे। पहले हम एक गीला मसाला बनाएंगे। चलिए पहले उसे हम बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन ले लिया है। इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच के आसपास दही। दही को हम बहुत ही अच्छी तरीक़ा से फेंट लेंगे। फिर उसके बाद उसमें हम मसाले डालेंगे। यहाँ पे एक टीस्पून हम धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच तीखी लाल मिर्च डालेंगे और एक चम्मच के आसपास हल्दी डालेंगे और एक चम्मच भर के देगी मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा जीरा पाउडर डालेंगे। फिर स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसे बहुत ही अच्छी तरीक़ा से मिला देंगे। देखिए हमने इसे मिला दिया है और इसे हम मिला के थोड़ा देर के लिए छोड़ देंगे। इधर हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। जब मैं इसे रोस्ट करूंगी तब इसके मैं नाम बताऊंगी आपको। चलिए मैंने गैस पे एक हांडी डाल दिया और उसमें मैंने एक कप के आसपास तेल डाल दिया है और तेजपत्ते, थोड़ा सा दालचीनी और एक बड़ी इलायची इसमें मैंने डाल दी है। उसके बाद हमने यहाँ पे पाँच से सात प्याज कट किए थे, उसे मैंने इसमें डाल दिया है। प्याज को हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। प्याज हमारा बहुत अच्छी तरीक़े से फ्राई होगा। हम इसे थोड़ा हल्का ज़्यादा पिंक करेंगे। ये देखिए हमारा प्याज लगभग होता हुआ जा रहा है। प्याज हमें फ्राई करना है अच्छी तरीक़ा से। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। Dhaba mutton की यही खासियत है, इसे बहुत ही ज़्यादा प्याज में बनाया जाता है, थोड़ा सा ज़्यादा तेल होता है। देखिए हमारा जो प्याज है वो लगभग फ्राई हो चुका है। देखिए अब हम क्या करेंगे, इसमें जो हमारे Mutton है, जो Mutton को हमने साफ़ करके रखा था, उस Mutton को हम इसमें डाल देंगे। अभी जो हमारा Mutton वाला प्रोसेस है वो काफ़ी देर तक प्याज में ही फ्राई किया जाएगा। इसी तरीक़ा से हम Mutton को लगातार चलाते रहेंगे। अभी हम इसमें कोई भी तरह के कुछ भी मसाले हम इसमें अभी नहीं डालेंगे। ढाबे की जो Mutton का स्वाद होता है वो बहुत ही अलग होता है, इसीलिए हम अलग तरीके का मसाले का इसमें इस्तेमाल करेंगे। इसे हम थोड़ा देर के लिए ढक देंगे। थोड़ा देर के बाद फिर से इसे ओपन करेंगे, फिर से इसे अच्छी तरीक़ा से हम मिलाएंगे।
अभी हम इसी तरीके से बिना कोई मसाले का Mutton को प्याज में ही डाल के फ्राई करेंगे। ये प्रोसेस कम से कम पाँच से सात मिनट हमें करना है। उसके बाद इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। दोस्तों, ये Dhaba mutton आप एक बार, सिर्फ एक बार आप अपने घर पे ट्राई करके देखिए, फिर मुझे कमेंट करिए। ये इतना स्वादिष्ट बनता है कि मैं बता नहीं सकती। अब चलिए हम इसमें थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, एक चम्मच, बड़ी चम्मच के आसपास। इसमें एक छोटी चम्मच के आसपास हम हरी मिर्च पीसी हुई डाल देंगे। इन सभी को डाल के हम इसे बढ़िया से मिला लेंगे। देखिए Mutton अब हमारा सटना शुरू हो गया है। इसमें अभी हमने बहुत कम मसाले इस्तेमाल किए थे। अब हम इसमें जो हमने मसाले तैयार किए थे उन मसालों को हम इसमें डाल देंगे। उसे थोड़ा सा धो के इसमें डाल देंगे और फिर इन मसालों को हम Mutton में बहुत ही अच्छी तरीक़ा से मिक्स कर लेंगे। मसाले डालने के बाद हम इसे कम से कम पाँच मिनट के लिए ढक देंगे और उधर हमने जो खड़े मसाले इकट्ठा किए थे उनको हम हल्का सा फ्राई करते हैं। देखिए हमने दो चम्मच यहाँ पे धनिया ले लिया है, कुछ जावित्री के फूल ले लिए हैं, दालचीनी के कुछ टुकड़े, एक बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, सूखा हुआ अदरक, कुछ कबाब चीनी और कुछ काली मिर्च, चार से पाँच लौंग ले लेंगे, थोड़ा सा शाही ज़ीरा लेंगे और थोड़ा सा ज़ीरा ले लेंगे। इन सभी को हम मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। मसाले रोस्ट हो चुके हैं, हम इसे निकाल के पीस लेंगे। इधर हमारा Mutton जो है जिसे हमने ढक के छोड़ा था उसे एक बार चेक करेंगे। इसे अभी हमें और बहुत ही ज़्यादा भूनना है। चलिए इसे हम अच्छी तरीके से चला लेते हैं। थोड़ा सा ये सट रहा है, इसे कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे। थोड़ा सा ढकेंगे, फिर से इसे ओपन करेंगे और फिर से भूजेंगे। देखिए जब ये सटना शुरू हो जाए तो इसमें हम गर्म पानी डालेंगे। ध्यान रहे हमेशा Mutton में आप अगर गर्म पानी यूज़ करेंगे तो Mutton अच्छा और स्वादिष्ट बनता है। देखिए हमने हल्का सा पानी डाल के इसे फिर से फ्राई किया। अब देखिए ये ये बहुत ही अच्छी तरीक़ा से फ्राई हो रहा है। ये लगभग फ्राई हो चुका है। देखिए अब हम क्या करेंगे, जो हमने गर्म पानी किया था उस गर्म पानी को हम इसमें दो कप के आसपास डाल देंगे। बढ़िया से मिलाएंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमने मसाले रोस्ट किए थे उन रोस्ट किए हुए मसाले को इसमें हम डाल देंगे। हाथों से हम इसमें हल्का सा छींट के डालेंगे। देखिए इसी तरीके से हमें मसाले इसमें डालना है।
हम दो छोटी चम्मच के आसपास इसमें मसाले डालेंगे। मसाले डाल के हल्का सा चम्मच से इसे हम मिला देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं मिलाएंगे, हल्का सा मिलाएंगे। हल्का सा मिलाने के बाद इसे हम ढक देंगे और 20 मिनट तक हम इसे लगातार कुक करेंगे। 20 मिनट के बाद जब हम इसे ओपन करेंगे तो ये देखिए हमारा Mutton हो चुका है पूरी तरीक़े से तैयार। Mutton हमारा पूरी तरीक़ा से गल भी गया है। तो चलिए हम इसे कर लेते हैं अलग। तो लीजिए हमारा Dhaba mutton बन के है तैयार। तो आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी, एक बार आप इसे अपने घर पे ट्राई करें और मसाले भी खुद घर पे बनाएं। तो चलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करिएगा, लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। इससे मुझे बहुत ही अभिप्रेरणा मिलती है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। Thank you.